हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बताऊंगी Maggi banane ki recipe बहुत ही आसान और इजी तरीके से आप लोग देख सकते हैं। मैगी के लिए मैंने प्याज काट के रख लिए हैं, ये बारीक कटा हुआ टमाटर है, एक मैंने मिर्च हरा रख लिए हैं क्योंकि तीखा तीखा कम ही बनाएंगे इसलिए एक ही रखे, आप लोग चाहे तो दो तीन काट सकते हैं। चलिए तो कढ़ाई को मैं कढ़ाई को मैं गर्म करूँगी। कढ़ाई गर्म हो जाने के बाद उसमें मैं तेल डालूँगी, आप लोग देख सकते हैं। तेल सरसों का तेल को गर्म हो जाने देंगे। देखिए मेरा तेल गर्म हो रहा है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च जो मैंने लंबा शेप में काट लिए हैं। इसे थोड़ा चला देंगे। आप लोग देख सकते हैं किस तरह से मैं बना रही हूँ। बहुत ही इजी और आसान जल्दी बन जाएगी, आप लोग देखिएगा। ये मैंने प्याज काट लिए थे, प्याज को भी डाल देते हैं। मीडियम साइज़ की एक प्याज काट लिए थे, उसे भी मैं डाल दी हूँ। इसे मैं इसमें मैं नमक को भी डाल देती हूँ ताकि प्याज थोड़ी गले। देख सकते हैं मैंने इतना नमक लिया है। प्याज को थोड़ी देर लाल होने देंगे, उसके बाद भूनेंगे। लाल होने के बाद लाल होने तक भूनेंगे, थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। देखिए मेरा प्याज का कलर हल्का ब्राउन हो चुका है। इसे थोड़ी देर और लाल करेंगे। आप लोग देख सकते हैं किस तरह से मैं मैगी बना रही हूँ। देखिएगा कितनी जल्दी बनके तैयार हो जाएगी। ये मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दिए हैं। इसे मैं थोड़ी सी चला देती हूँ, इसे भी थोड़ा पकने दूँगी, गलने दूँगी। देखिए इस तरह से मैं इसे भूनूंगी, अच्छे से चला देते हैं। थोड़ी पानी डाल देंगे इसमें, आधा गिलास भर। आप लोग देख सकते हैं इसमें मैंने पानी डाल दिए हैं। अब मैं इसमें डाल देती हूँ मैगी को। डायरेक्ट मैंने बॉयल नहीं किए थे, इसी में मैं बॉयल कर दूँगी। साथ में प्याज टमाटर के साथ बॉयल भी हो जाएगा, मैगी भी तैयार हो जाएगी। मैंने पहले से बॉयल करके मैगी को नहीं रखे थे, मैं डायरेक्ट इसी में डालकर बनाऊंगी। आप चाहे तो अलग से भी बॉयल करके इसमें डाल सकते हैं, लेकिन पानी थोड़ा कम डालिएगा। मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा डाले हैं क्योंकि इसमें मेरा मैगी को बॉयल करना है। इसे मैं पकने देती हूँ।
खोलने देती हूँ, देख लेती हूँ किस तरह से मेरा मैगी बन के तैयार हो रहा है। आप लोग देखिए किस तरह से मैगी में बन रहा है, उबल रहा है। आप लोग देख सकते हैं साथ में ही सब बन जाएगा, इसे अलग से उबाल करने की ज़रूरत नहीं है। ये मैं डाल देती हूँ मैगी मसाला। ये देखिए मैगी मसाला मैंने डाल दिए हैं। इसे मैं अच्छी तरह से चला देती हूँ। आप लोग देख सकते हैं किस तरह से मेरा मैगी बन के तैयार हो रहा है। प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप लोग का सपोर्ट रहा तो मैं आगे भी नई नई रेसिपी के साथ आऊँगी। ये देखिए किस तरह से मेरा मैगी बन रहा है। इसे मैं खोलने देती हूँ। देखिए मेरा मैगी खोल रहा है। बस इसी तरह से बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी है मैगी बनाना, बहुत ही जल्दी बन जाती है। इस तरह से आप लोग भी बनाकर खाइएगा। प्याज टमाटर भूनकर इससे टेस्ट बढ़ जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। कभी इस तरह से आप लोग भी बना के खाइएगा। देख सकते हैं मेरा मैगी किस तरह से बना है। आप लोग देखिए मैंने सर्व कर दिए हैं कटोरी में। ये देखिए मेरा मैगी बनकर तैयार हो चुका है। प्लीज़ दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं किस तरह से मेरा मैगी बनकर तैयार हो चुका है।